माध्यमिक सिक्षा मंदल भोपाल ने मध्यप्रदेश में इस साल बोट परिक्षाओं के पैटर्न में बड़ा बदलाफ कर दिया है इस बार हर विशय के प्रशन पत्र में छात्रों को प्रशन पत्र की तीन श्रेणी में बाता जाएगा इसमें पहली श्रेणी वस्तु निष्ट प्रशन यानि बहु वैकल्पिक प्रशन होंगे इसके बाद दूसरी श्रेणी जो है विशेपरक यानि सबजेक्टिव और तीसरी श्रेणी में विशलेशनात्मक प्रश्न यानि एनलेटिकल प्रश्न पूछे जाएंगे चात्रों को परिक्षा में 50 प्रशन हल करने को दिये जाएंगे और परिक्षा में लिखने के लिए कौपियां तो मिलेंगी इसके साथ ही 30 वस्तु निष्ट प्रशनों को आधा गंटे में हल कर, OMR शीट पर विकल्प को टिक करना होगा यानि इसके लिए आपको आधे गंटे पहले मिलेंगे आपको OMR शीट फिल करनी होगी और इसके बाद चात्रों को तरपुस्तिका दी जाएगे जिसमें 20 प्रशनों के निष्चित शब्द सीमा में उन प्रशनों को हल करना होगा माधिमिक सिक्षा मंडल के अध्यक्ष रादेश राम जुलान या ने इसके निर्देश जारी कर दिये हैं और परिक्षा के पैटर्न में बदलाव इस वज़ा से किया गया है ताकि परिक्षा का रिज़र्ब भी जल्दी जारी हो सके बोड परिक्षा में चात्रों द्वारा भरी जाने वाली OMR शीट को जाचने के लिए भोपाल भेजा जाएगा और इसके बाद इस बार बोड की जो कौपिया है उनको जाचने के लिए अन्य जिलों को नहीं भेजा जाएगा कक्षा दसवी और बारवी की बोर्ट परिक्षा हैं 30 अप्रेल से शुरू होंगी जो कि मई के तीसरे सप्ता तक चलेंगी परिक्षा का टाइम टेबल भी जल्द जारी कर दिया जाए